हलो दोस्तों स्वागत है हमारे यूटूब चनल रावाद एस्टडी में आज हम आपको यूपी पुलिस रेडियो आपटर की जो बरती आई थी उसमें बीटेक वालों को बाहर कर दिया गया है तो उसकी संबंद में जो नोटीस है और पहले क्या विवाद था कैसे माटर साल हुआ कोट ने क्या आदेश दिया है इन सभी बिंदुओं को हम इस वीडियो में देखेंगे और आपको बताएंगे कि बीटेक क्यों क्यों नहीं eligible माना गया है तो देखिए कि पहले यूपी पुलिस रेडियो आपटर भरती बीटेक को कोट से बहुत बड़ा जटका लग है कि रेडियो आपटर भरती में केवल डिपलोमा आइमा ने आदेश जारी कर दिया गया है अब बीटेक वाले सावधान हो जाएं आवेदन न करें जैसा कि पहले यह बताया गया था कि बीटेक डिपलोमा जहां पर है वहाँ पर बीटेक एलेजबिल नहीं है लेकिन फिर भी लोग नहीं माने इसके बाद आप कोट ने बहुत बड़ा आदेश जारी कर दिया है यानि बीटेक को कि कम्प्यूटर राप्टर की भरती से बाहर कर दिया है अब केवल डिपलोमा वाले ही इस भरती में माने होंगे तो सब्सक्राइले मैं यह जो पूलिस की रेडियो देखिए यह उत्तरप्रदेश पूरिस रेक्रूप्मेंट एंड प्रमोशन बोर्ड द्वारा यूपी पी रेडियो कडर हेड आपरेटर हेड आपरेटर माकाइनिक की भरती निकाली गई थी इस भरती में 936 हेड आपरेटर हेड आपरेटर माकाइनिक के पोस्ट थे हैं जिसके लिए इलेजबिल्टी जो है त्री इयर डिप्लोमा इन इलेक्रोनिक्स तेली कम्मुनिकेशन इलेक्रिकल कम्प्यूटर साइंस आईटी और माकाइनिकल को मांगा गया था इसमें 936 पोस्टों के लिए जो इलेजबिल्टी थी वह डिप्लोमा इन इलेक्रोनिक्स तेली कम्मुनिकेशन इलेक्रिकल कम्प्यूटर साइंस आईटी और माकाइनिकल इतने डिप्लोमा को माना गया था और साथ ही साथ इसमें हाइट का भी यसू था एक सवाइट ओबीसी यसी जनरल की थी यस्टी के 113 फीमेल जो हैं 152 सेंटीमेटर यस्टी की फीमेल एक सटाली सेंटीमेटर है चेश्ट जो है 79, 75 तक था जनरल ओबीसी यसी के लिए यस्टी के लिए सेंटीमेटर सेंटीमेटर तक था और इसमें रनिंग जो है 4.1 किलोमेटर इन 28 मिनट में और माहिला के लिए 2.4 किलोमेटर इन 16 मिनट में और इसकी जो काटेगरी यसीटे थी जनरल की 379, EWS की 92, OBC की 252, ST की 195, ST की 18, टोटल 936 बदों पर विज्यापन आया था इसके बाद जासा कि मैं बताया था कि इसमें जो योगिता मांगे गई थी वह है 3-year engineering, diploma in electronics, telecommunication, electrical, computer science, IT, even mechanical इतना जब diploma मांगा गया था तो इस diploma के मांगने के बाद भी कुछ अबयर्थी जो बीटक किये थे इन ब्रांचों से उन्होंने भी फाम को अपलाई कर दिया था जिसके बाद अबयर्थी कोर्ट चले गए थे और साथ साथ बोर्ड में भी उन्होंने यह जानकारी दे दी थी तो वहाँ से इन बच्चों को रिलिक मिला है और बीटक को बीटक वालों को इस head operator की वर्ती से बाहर कर दिया गया है मैं आप लोगों को वह लेटर भी दिखाऊंगा जहां साफो साफ मेंजन किया गया है कि बीटक जो है कम्प्यूटर आपरेटर भरती के लिए जिविल नहीं है यानि जहां पर डिप्लोमा मांगा गया है वहां पर बीटक इलेजबिल नहीं होगा जैसा कि आपने देखा होगा कि यूपी ट्री पलसी जेई दोजार चोविस में भी बीटक को अलाव नहीं किया गया है उसके बाद भी कुछ फर्जी तरीके से लोग भर रहे हैं तो वहां लोग सावधान हो जाएं नहीं तो उनके उपर आयोग कारवाई करेगा आप यहां पर देख सकते हैं यह भरती डिपलमा होल्डर के लिए थी लेकिन बीटक वाले भर रहे थे इसलिए उनको बाहर कर दिया गया है अब मैं आपको लेटर भी दिखा जेता हूँ वह जो आदेश आया है वह आदेश भी दिखा जेता हूँ जिसमें यह बातें कही ग कि बोर्ड की गोष्ठी का कारिवरित रिजलूशन दिनांग 25-25-21 के प्रधान परिचालक प्रधान परिचालक या अंतरिक पद हेतु सैचिक आरता के अनुसार अभ्यरती ने भारत में विधी द्वारा अस्थापित बोर्ड जे इलेक्ट्रानिक्स, टेली कम्यूकेशन, इलेक्ट्रिकल, कम्प्रूटर साइन्स, इनफार्मेशन टेकोनलाजी, मेकैनिकल इन्गिनिरिंग में तीन वर्थी डिप्लोमा कोर्स अत्वा सरकार द्वारा उसके समकच्छ मानता प्राप्त कोई परिच्छा उत्त्रन की हो के साथ उक्सविश्यों में चार वर्थी डिप्लोमा से उच अस्तर की आधार पर इन अभ्यर्थियों को भी उक्तपद एतु अहर माने जाने से संबन्दित निडलिया गया था जिसे बोर्ड की गोष्ठी 23-4-2024 को आंसिक रूप से संसोधित करते हुए उक्तपद की सैच्छिक आहरता के अंतरगत यह निडलिया गया है कि चार वर्थी डिगरी उपाधी धारक अभ्यर्थियों को उक्तपद एतु आहर नहीं माना जाएगा यानि पहले इन अभ्यर्थियों को अनुमति देजी गई थी कि चुकि डिप्लोमा योगता है तो वीटेक वाले भर सकते हैं लेकिन जब दुबारा बैठक हुई है 23-4-2024 को तो इसमें साप उसाप कर दिया गया है कि चार वर्थी उपाधी धारक अभ्यर्थियों को उक्त वर्थी से बाहर कर दिया गया है तो यह निड़ा आयोग बोर्ड ने लिया है आप देख लिजिए कि इसलिए मैं का बार बार कर रहा हूं कि आप जो है यूपी ट्रिपल सी यही भरती में जो बीटेक वाले बैठती हैं वह फार्म को ना बरें क्योंकि आप देख रहे हैं क बीटेक रिसमें इलिज्मिल नहीं है यानि जो अबयरती बीटेक से फार्म डाले हैं उनका बयरता निरेस्ट कर दिया गया है अब के वाल इस भरती में डिपलोमा वाले ही मान होंगे तो आप लोग देख लिजिए लगातार जो बाते कहीं जा रहे हैं कि बीटेक वाले ना भरें तो यह लोग संग्यान ले लें और इस फार्म को ना फिल करें क्योंकि फिर वही बात में बात होगी अपायार होगा सब कुछ आपके खिलाप होगा कारवाई जिसके लिए आप स्वेम जिमदार क्योंकि जब सोचिए कि यह पहले करने के बाद जब जर्थी कोड जाने लगे जब जर्थी आयोग बोड को या जनकारी दिये कि डिप्लोमा बीटे के समकच नहीं है या समकच नहीं माना जाता है तब जाकर के बोड ने यह निड़लिया है कि कंप्यूटर आप्रेटर की बर्थी के लिए केवल डिप्लोमा वाले ही मान होंगे डिगरी वाले माने नहीं होंगे तो उसी करम में यह जनकारी दी गई है अब जो है तो मैंने पहले आक वता दिया कि रेडियो आप्रेटर भर्थी में केवल डिप्लोमा ही मान होंगे आदेश बिसका जारी कर दिया गया है जो अब भर्थी इस फाम को फिल किये थे डिगरी वाले वाले इसको अब भोल जाए अगर आगे कारवाई करेंगे तो उनके खिलाफ बोर्ड जो है सकत कदम उठाएगा और बीटे क्वाली यह भी साथ आवना जा कि आने वाले जितने भी डिप्लोमा ओल्डर सी वाकेंसी है जिसमें उनको इलिजबिल नहीं माना गया है तिरिप्या करके उसको फाम को न भरें नहीं तो इसके लिए स्वेम भागिदार होंग जैसा कि आपने देखा अभी मैंने जो विग्यप्ति जारी की गई थी उत्तर प्रदेश भरती परोर्नेद बोर्ड से इसमें सफ़साप्त का गया था कि इसमें अब पहले हम इसको माने किये थे डिगरी को लेकिन जो दुबारा बैठक हुई है उसमें हमने इनको माने नही किया है यानि अब जो है केवल और केवल डिप्लॉमा वाले ही यूपी पुलिस रेडियों अप्टर की वरती के लिए मानने हैं इसलिए बीटेक वाले सावधान हो जाएं और आविदल न करें नहीं तो यह उनके लिए बहुत बड़ा जटका साबित हो जाएगा और उसी के करम में मैं बार बार आप लोगों से कह दे रहा हूं आप यूपी ट्रिपल सी यही दो हजार चोबिस के जो अब यरती डिगरी धारक है वो आप फाम को न भरें क्योंकि जब फाम की स्कुटनी होगी तो उसमें आपके खिलाब कारवाई की जा सकती है और दूसरी बात जो यह काद दो लोग गुरूब बना करके और बच्चों को बलकर आ रहे हैं बेकूब बना रहे हैं तो यह बच्चे सावधान हो जाएं और देख लें कि जब आयोक बोर्ड ही पहले अनमत देता है बाद में जब उसको इस बात का पता चलता है कि दोनों डिगरी समकच नहीं है तो खुद ही इनको बीटेक वालों को बाहर कर देता है तो फिर आप क्यों इनकी जहां से में आ रहे हैं आप जो है यह जो जवाब आया है जो आदेश है उसको देख लीजिए और वेबसाइट यह पड़ा हुआ है इसके बाद ही आप अपने ले लि करके फार्म को बढ़ा गया है तो हम फार्म को उन्रेस्ट करते हुए उनके उपर करवाई भी कर सकते हैं तो आप लोग इस करवाईयों से बचिए अब फार्म को फिल ना करिए थैंक्यू धन बाद आप मारे चैनल स्क्राइब करिए शेल लाइक करते रहे हैं और अगर इस सम्मान में कोई भी जानकारी हमसे चाहिए तो कमेंट बाक मन लिखकर हमसे पूछते रहे हैं ता साथ साथ सुजावी देती रहेगा थैंक्यू